अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ईद आने वाली है तो क्या आप सबने सोच के रखा है कि घर पे मीठा क्या बनेगा? और अगर नहीं तो आपकी मुश्किल को मैं आसान करने वाली हूँ। आज हम बनाएंगे nawabi semai। ये बहुत ज़्यादा रिच, डिलीशियस, creamy और एकदम lajawaab बनती है घर पे। और इसकी सबसे अच्छी बात क्या है पता है, इसे ना आप आसानी से घर पे लार्ज क्वांटिटी में एडवांस में बना के रख सकते हैं और फिर एंजॉय कर सकते हैं इस ईद के मौके को अपने फैमिली के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये बढ़िया सी nawabi semai बनाने के लिए एक पैन में मैं ले रही हूँ तीन टेबलस्पून घी। आप चाहें तो अनसॉल्टेड बटर भी ले सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स ऑयल बिल्कुल भी नहीं यूज़ कीजिएगा क्योंकि हम nawabi semai बनाने जा रहे हैं तो उसमें ना ऑयल की स्मेल आ जाती है और फिर वो मज़ा नहीं आता है। तो इसको हम मेल्ट करने रखेंगे लो मीडियम फ्लेम पर। तो जब तक ये मेल्ट होता है मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कौन सी sevaiya यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए पतली वाली sevaiya मैं यूज़ कर रही हूँ, ये भुनी हुई sevaiya, मतलब ये ब्राउन वाली बहुत ईजीली मार्केट में मिल जाती है और एकदम फाइन वाली है, मतलब एकदम पतली वाली sevaiya हैं। और हाँ, इससे एक और हल्की फुल्की sevaiya भी मिलती है मार्केट में, वो lachcha semai उसे कहते हैं, वाइट कलर की होती है, अगर आपको पता होगा तो आप चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये वाली sevaiya जो मार्केट में इजीली मिल जाती है, यही वाली मैं यूज़ कर रही हूँ। और ये एक पैकेट जो है ना करीबन, अ, दो सौ से ढाई सौ ग्राम का होता है, तो मैं डेढ़ पैकेट यूज़ कर रही हूँ मेरे मोल्ड के हिसाब से। तो अगर आप कम या ज़्यादा banana चाहते हैं तो आप अपना अंदाज़ा लगा के बना सकते हैं। इसको हम ब्रेक कर लेंगे एकदम छोटे-छोटे पीसेस में। तो इसको ऐसे अपने हाथों से क्रश कर लीजिए, एकदम ईजिली क्रश हो जाती है। तो इसे ऐसे क्रश करते जाइए। ये देखिए एकदम फाइन पीसेस तैयार हो गए हैं। इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे इस गरम घी के ऊपर। तो इसको सारे जितनी भी sevaiya हमने क्रश की थी इसको पैन में डाल दीजिए। और अब इसको हम रोस्ट करेंगे, मतलब भूनेंगे लो मीडियम फ्लेम पर। लो में ही करना फ्रेंड्स, वरना ये जल सकती है because बहुत हल्की होती हैं। तो इसको एक से दो मिनट के लिए ऐसे भूनते जाइए। तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि एकदम घी में अच्छे से भून रही है। तो करीबन एक से दो मिनट के बाद मैं इसमें डाल दूंगी वन फोर्थ कप यानी कि चार टेबलस्पून भरकर पाउडर्ड शुगर। आप चाहें तो रेगुलर शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है ना वो मिक्सिंग में इतना फास्ट नहीं होता है। पाउडर्ड शुगर जल्दी से एकदम, अ, मिलजुल जाती है प्रोडक्ट के साथ। तो मैं यहाँ पे पाउडर्ड शुगर यूज़ कर रही हूँ। नेक्स्ट इसी के साथ मैं डाल रही हूँ दो से तीन टेबलस्पून मिल्क पाउडर और इसे भी मिक्स करके पकाते जाएंगे लो मीडियम फ्लेम पर ही, जब तक कि पूरी शुगर और मिल्क पाउडर अच्छे से मिलजुल ना जाए सेवइयों के साथ और घी का जो फ्लेवर है ना एकदम बढ़िया तरीके से आ जाए सेवइयों में। तो इसे लगातार ऐसे भूनते जाइए। तो इसी स्टेज में आपके पास चांस है इसको भूनने का, क्योंकि इसको हम आगे कुछ करने वाले नहीं है, सिर्फ इसको सेट ही करने वाले हैं। तो इस समय ही पूरी सेवइयों को अच्छे से भून लीजिए। इसे पूरा, अ, भूनने में करीबन चार से पाँच मिनट ही लगते हैं, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि ना लाइट ही रहती है। तो ये देखिए थोड़ी देर के बाद करीबन चार से पाँच मिनट के बाद sevaiya एकदम बढ़िया तरीके से भुन गई, कलर भी हल्का सा डार्क हो गया और जो शुगर और मिल्क पाउडर हमने यूज़ किया था वो भी एकदम अच्छे से मिलजुल गया है। अभी ऊपर पाउडर ही नहीं दिख रहा है, एकदम अच्छे से मिलजुल गया है सेवइयों में। तो इससे क्या होगा ना, हमारी sevaiya एकदम बढ़िया तरीके से मीठी हो जाएंगी। तो बस ये अच्छे से भुन गई है। ये देखिए इसका कलर भी अच्छा आ गया है।
गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब क्या करेंगे ना, इसका जो थ्री फोर्थ पोर्शन है, मतलब कि इसका तीन चौथाई हिस्सा हम निकाल देंगे एक बोल में, उसको अलग कर लेंगे एक बोल में, जिसका हम बेस बनाने वाले हैं। तो वो कैसा बेस बनाएंगे मैं आपको बाद में बताती हूँ। तो इसका तीन चौथाई हिस्सा अलग कर लीजिए एक बोल में और जो बाकी का हिस्सा है ना वो इसी में रहने देंगे और उसको वापस से फ्लेम के ऊपर रखेंगे। मतलब फ्लेम करना, मतलब ऑन करना ज़रूरी नहीं है, बस इसको मैंने ऐसे गैस के ऊपर वापस ऐसे रख दिया है क्योंकि sevaiya तो भुनी हुई है। इस वन फोर्थ पोर्शन में हमको डालना है pinch of orange food colour. तो ये पाउडर्ड ऑरेंज फूड कलर मिलता है मार्केट में, वो मैं यूज़ कर रही हूँ इसका, क्योंकि हमको टॉप लेयर बनाना है। आप चाहें तो इसको कम्प्लीटली स्किप कर सकते हैं, कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बस इसमें हल्का सा केसरी कलर लाने के लिए मैं ये यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो जो नॉर्मल sevaiya, भुनी हुई सेवैयों का जो कलर है ना उसको एज it is भी रख सकते हैं, वो भी मज़े के लगता है, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कलर डालना। और इसको भी मिक्स कर लेंगे एक मिनट के लिए, जैसे कि इसमें कलर अच्छे से आ जाए। ये देखिए एकदम हल्की हल्की ऑरेंजिश हो गई है, तो बस इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। तो अब मैं जिस बेस की बात कर रही थी वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे मैंने शैलो बेकिंग डिश लिया है, ये वाला स्क्वायर वाला, क्योंकि मेरे पास था और वैसे भी मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने वाली हूँ क्योंकि शाम को मेरे यहाँ गेस्ट आने वाले हैं। आप चाहें तो एक किसी छोटे बोल में या किसी भी शैलो बोल में, कोई भी केक टिन में भी आप जमा सकते हैं, पर जैसे मैंने आपको बताया तो अपने मोल्ड के हिसाब से sevaiya उतने ही भूनिएगा। इसमें हम डाल देंगे ये थ्री फोर्थ पोर्शन जो हमने पहले रिजर्व करके रखा था और अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो इसको इवनली स्प्रेड करते जाइए स्पैटुला से। आपको चाहिए तो अपने हाथों से भी आप बना सकते हैं इसको, एक थिक लेयर बनानी है तो इसको ऐसे स्प्रेड करते जाइए ताकि एंटायर बेस अच्छे से कवर हो जाए इस सेवैयों के साथ। ये देखिए इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ, स्पैटुला से इसको फैलाते जाइए और इसे दबाते जाइए और जब पूरी sevaiya अच्छे से फैल जाएगी, थिक लेयर आपका बन जाएगा। उसके बाद कोई भी, अ, कटोरी से या फिर ग्लास से, मैं ये वाला ग्लास यूज़ कर रही हूँ स्टील का ग्लास, इसको प्रेस करते जाइए, मतलब थोड़ा सा इसे दबाते जाइए नीचे ताकि वो अच्छे से आपस में सब चिपक जाए और एकदम टाइट सेवैयों का बेस बने, क्योंकि हम बाद में इसको काट के ही खाने वाले हैं तो sevaiya बहुत ज़्यादा बिखरेगी नहीं। तो इसको ऐसे प्रेस करते जाइए। तो ये देखिए हमारा फर्स्ट बेस तैयार हो गया है सेवैयों का, एकदम टाइटली पैक्ड हो गया है, अच्छी लेयर बन गई। मैं आपको साइड से भी दिखा दी हूँ, एकदम हल्का सा पतला दिख रहा है साइड से। इसको साइड में रख देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हैवी बॉटम पैन में मैंने रखा है एक लीटर दूध उबालने के लिए। तो जैसे मैं ब-, ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ इसलिए मैंने एक लीटर दूध रखा है। इसको पहले बॉईल करेंगे। जैसे ही अच्छा सा बॉईल आ जाएगा, गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और इसे और उबलने देंगे। तो जब तक ये दूध उबल रहा है, यहाँ पे एक छोटे से बोल में मैंने लिया है करीबन आधा कप दूध। तो ये पहले से बॉईल किया हुआ और ठंडा दूध है, मैंने फ्रिज में से निकाला है। और ये एक लीटर के अलावा आप यूज़ कर सकते हैं या चाहे तो आप पहले से उसमें से निकाल सकते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबलस्पून भर के कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्न स्टार्च, और साथ ही मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ दो टेबलस्पून भर के कस्टर्ड का पाउडर। और इन दोनों चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, जैसे इसमें कोई भी लम्स ना रहे।
ये देखिए एकदम प्लेन मिक्सचर तैयार हो गया, इसको साइड में रख देंगे। तो ये देखिए दूध हमारा अच्छे से बॉईल हो गया था, मैंने गैस को लो फ्लेम पे रख दिया था। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके कस्टर्ड पाउडर का मिक्सचर डालते जाएंगे। तो एक बैच में बिल्कुल नहीं डालना है फ्रेंड्स, वरना आपका जो दूध है ना एकदम लंपी लंपी और एकदम बहुत सारे गांठें आ जाएगी इसमें कस्टर्ड पाउडर की। तो थोड़ा-थोड़ा बैचेस में करके डालते जाइए और इसे लगातार मिक्स करते जाइए। तो यहाँ पे इसलिए मैं पहले से विस्क यूज़ कर रही हूँ ताकि कोई भी गांठें ना पड़े। तो इसमें बैचेस में डालते जाइए और लगातार मिक्स करते जाइए। और इस समय गैस का फ्लेम मैंने लो ही रखा है। तो पूरा कस्टर्ड मिक्सचर इसमें डालते जाइए और लगातार इसे मिक्स करते जाइए। और फिर इसमें थोड़ा सा बॉईल होने देंगे या फिर इसे पकने देंगे करीबन दो से तीन मिनट के लिए, या फिर जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा भी इसे गाढ़ा नहीं करना है, मतलब एकदम कस्टर्ड ही नहीं बना देना है उसका, क्योंकि बहुत ज़्यादा बॉईल करेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा लम्पी हो जाएगा। बस इसको इतना ही गाढ़ा करना है कि एकदम थिक पोरिंग कंसिस्टेंसी जैसा हो जाए। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, एकदम गाढ़ी कंसिस्टेंसी पे आ गया है। इसे करने में बस मुझे तीन से चार मिनट ही लगे, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगा। बस इतना है कि उसका जो कच्चा फ्लेवर है ना कॉर्नफ्लावर और कस्टर्ड पाउडर का, वो चला जाना चाहिए। तो अगर आपको चाहिए तो आप इस समय टेस्ट करके भी चेक कर सकते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है सारी चीज़ें इसमें पक गई है और काफ़ी गाढ़ा हो गया है। और जो बैक ऑफ the spoon है ना उसको कोट कर रहा है। ये देखिए जो पीछे चम्मच है ना उसको एकदम कोटिंग कंसिस्टेंसी आ रही है, इसका मतलब ये राइट स्टेज है और हमको इतना ही गाढ़ा चाहिए। तो इस वक्त मैं इसमें डाल दूंगी आधा कप कंडेंस्ड मिल्क यानी कि मिल्क मेड। ये करीबन डेढ़ सौ ग्राम होगा, आप दो सौ ग्राम तक का भी डाल सकते हैं मिठास के लिए। मतलब आप छोटा वाला जो टिन आता है ना दो सौ ग्राम वाला, वो पूरा भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारे जो, अ, मिक्सचर है, जो फिलिंग है, उसको बहुत ही अच्छा टेक्सचर, कंसिस्टेंसी, एकदम स्वीटनेस मिलेगी। तो इसकी वजह से हमको एक्स्ट्रा शुगर डालनी नहीं पड़ेगी। तो आप, अ, मैं सजेस्ट करती हूँ पूरा दो सौ ग्राम का ही डाल दीजिए अगर आप इतना दूध यूज़ कर रहे हैं तो। और अगर नहीं तो आप अपने हिसाब से एक्स्ट्रा शुगर डाल के एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आज शुगर नहीं यूज़ किया है क्योंकि मैंने इसमें सिर्फ ये कंडेंस मिल्क यूज़ किया है। और हाँ, एक और टिप, अगर आपको कंडेंस मिल्क समझो नहीं यूज़ करना है, मतलब मिल्क मेड नहीं यूज़ करना है, तो आप इसी जगह आधा कप शक्कर डाल दीजिए मिठास के लिए। और क्रीमीनेस के लिए क्या कीजिए ना, तीन से चार टेबलस्पून मिल्क पाउडर डाल दीजिए और मिक्स कर लीजिए, तो उससे भी आपको यही टेक्सचर और कंसिस्टेंसी मिलेगी। तो इसको मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा हो गया और creamy भी हो गया और अभी अच्छा सा मीठा भी हो गया। आप चाहें तो मिठास चेक कर सकते हैं इस वक्त। और अगर आपको इसको बहुत ज़्यादा रिच बनाना है, इससे भी ज़्यादा, तो इसमें आप डाल सकते हैं तीन से चार टेबलस्पून फ्रेश क्रीम भी, पर लेकिन वो मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि इतना मीठा और इतना रिच काफ़ी है मेरे ख्याल से। इन सारी चीज़ों को मिक्स करते जाएंगे और पकाएंगे दो और मिनट के लिए। तो बस अब ये गाढ़ा मिक्सचर यानी कि फिलिंग तैयार हो गया, एकदम थिक पोरिंग कंसिस्टेंसी का है। देखिए ये एकदम लंपी नहीं है लेकिन पोरिंग कंसिस्टेंसी का है। तो इसी स्टेज में हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे।
तो इसको आगे बिल्कुल नहीं पकाना है, क्योंकि क्या होता है ना, ये थोड़ा सा ठंडा होने के बाद भी जल्दी जल्दी सेट होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसलिए इस स्टेज पे ही हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो चलिए अब सब कुछ असेंबल कर लेते हैं। तो जो हमने फर्स्ट लेयर बना के रखी थी सेवइयों की, उसके ऊपर ही हम डाल देंगे ये क्रीम तुरंत, मतलब रुकना नहीं है, गर्मा गर्म ही आप डाल सकते हैं उसके ऊपर। ये क्रीम और कस्टर्ड का मिक्सचर उसके ऊपर फैला दीजिए अच्छी तरह से, जैसे कि पूरा कवर हो जाए और एकदम थिक लेयर बनाइएगा फ्रेंड्स इसकी, कम से कम एक डेढ़ इंच जितनी थिक लेयर बनाइएगा। तो मैं इसमें बना रही हूँ तो उतनी लेयर तो बनी जाएगी। तो इसे पूरा फैला लीजिए। ये देखिए धीरे धीरे आपको देख के अंदाज़ा लग रहा होगा ये थोड़ा थोड़ा सेट होना अभी से स्टार्ट हो गया है और ये ठंडा होने पर ना एकदम अच्छे से सेट हो जाएगा। तो जब ये गर्म ही है पूरा अच्छे से फैला लीजिए। ये देखिए मेरी सेकेंड लेयर रेडी हो गई है फिलिंग की। मैं आपको साइड से भी दिखाती हूँ। पतली लेयर है सेवइयों की और एकदम थिक लेयर है इस कस्टर्ड फिलिंग की। अब इसको टॉप अप कर लेंगे, मतलब इसको फाइनली हम डालेंगे sevaiya, जो कि बची हुई sevaiya थी ना हमने साइड करके रखी थी जो कलर वाली, वो ऊपर डाल देंगे। तो इसको चारों तरफ ऐसे फैलाते हुए जाइए। अगर आपके पास कम भी है तो भी चलेगा, बस है कि ऐसे पतली पतली sevaiya हर जगह फैला लीजिए कि जो फिलिंग है ना कस्टर्ड की फिलिंग, वो नहीं दिखनी चाहिए। और हाँ, अगर आपके पास पहले की sevaiya बची हुई है ना, मतलब जो बेस की, तो वो भी आप इस समय यूज़ कर सकते हैं। आप दोनों मिक्स करके पूरे में स्प्रिंकल कर लीजिए, जैसे कि पूरा टॉप कवर हो जाए, बस फिलिंग नहीं दिखनी चाहिए। तो मैं सारे कोनों में भी ऐसे अच्छे से डाल दूँगी। तो सारे कोनों में एजेस में अच्छे से डाल दीजिए। तो ये टॉप लेयर भी रेडी हो गया है। ये देखिए टॉप लेयर, custard फिलिंग और ये नीचे का लेयर अभी से इतनी बढ़िया दिख रही है। फाइनली हम इसको टॉप अप करेंगे थोड़े से चॉप्ड नट्स के साथ। तो मैं यहाँ पे आज यूज़ कर रही हूँ थोड़े से बादाम, काजू और फिर मैं इसमें और डाल रही हूँ थोड़े से पिस्ता। आप चाहें तो कोई भी नट्स आपको जो पसंद हो, सिर्फ पिस्ता, सिर्फ बादाम, जो पसंद हो वो डाल सकते हैं। इसको भी अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए चारों तरफ, जैसे कि ना पूरा ऊपर का लेयर कवर हो जाए। तो आज मैंने ये बड़ा सा डिश बनाया है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया मैं काफ़ी लोगों के लिए बना रही हूँ, पर अगर आपको चाहिए ज़्यादा क्वांटिटी नहीं बनाया तो आप इसको छोटी-छोटी कटोरियों में, छोटे बोल्स में या फिर ग्लासेस में भी इंडिविजुअल सर्विंग के लिए सेट कर सकते हैं। तो बस इसको आप चाहिए तो थोड़ा हल्का ठंडा हो जाए फिर आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। गर्मा गर्म तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, अब रूम टेम्परेचर पे ही जैसे सेट हो जाएगा वैसे भी खा सकते हैं। लेकिन मैं इसको फ्रिज में रखूँगी करीबन दो से तीन घंटों के लिए, जैसे बढ़िया तरीके से सेट हो जाए। तो मैंने इसे फ्रिज में रखा था करीबन तीन घंटों के लिए। चलिए अब निकाल के देखते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से सेट हो गया है। मैं आपको टच करके दिखाती हूँ, एकदम अच्छे से सेट हो गया और उसकी पुडिंग भी ऐसे मुझे देख के पता चल रहा है, जब मैं दबा रही हूँ तो एकदम सॉफ्ट नहीं लग रही है, एकदम अच्छे से पूरा सेट हो गया है। ये देखिए चारों तरफ से बहुत ही अच्छा दिख रहा है ड्राई फ्रूट्स के साथ। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो मैं साइड से थोड़ा सा ऐसे निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छे से निकला है, टॉप एंड बॉटम में है ये एकदम क्रंची sevaiya और बीच में है एकदम creamy custard की फिलिंग।
तो फ्रेंड्स, आप भी इसको इस ईद में ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। I am sure कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। ईद मुबारक एंड बाय बाय।